नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम लोग बना रहे हैं palak kadhi pakoda, जो ठंडे में गर्मा गर्म बहुत टेस्टी लगता है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने आधा किलो पालक लिया है, उसे दो दो हिस्से में मैंने बांट लिया है और इसे अब अच्छे से हम लोग पहले वॉश कर लेंगे और उसके बाद फिर मिलते हैं। तो ये देखिए, मैंने दो दो उनको वॉश करके अच्छे से काट लिया है और मैंने आधा रख दिया है पकौड़े के लिए और आधा मैं कढ़ी में बनाऊँगी। तो एक मैं पकौड़े में प्याज डालूँगी और एक प्याज मैं कढ़ी में डालूँगी। टोटल दो प्याज लगेंगे। तो सबसे पहले पकौड़े की तैयारी कर लेते हैं। तो आधा पालक, दो तीन से चम्मच बेसन और एक प्याज, नमक, हल्दी, सारे बेसिक मसाले डाल के इसमें पानी मत डालिएगा क्योंकि पालक में बहुत पानी रहता है, तो ये बिना पानी के ही बहुत अच्छे से मिल जाएगा। और अब ये देखिए, कढ़ी के लिए भी हम लोग बना लेते हैं। तो ये दो कप मैंने दही लिया था, उसे ग्राइंड में एक बार चला लिया और उसमें मैं दो छोटा चम्मच बेसन डाल रही हूँ। तो दो कप में दो छोटा चम्मच ही बेसन डालिएगा, स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे भी हम लोग अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और अब कढ़ाई चढ़ाते हैं और इसमें हम लोग एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और तेल हमारा गर्म हो गया है तो कुछ सूखे मसाले, मिर्ची, जीरा पाउडर, सॉरी खड़ा जीरा, और जब सबका कलर चेंज हो जाएगा तो उसमें मैं एक प्याज काटा काट के डाल रही हूँ और इसे थोड़ा देर के लिए भूनेंगे जब तक प्याज का थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता है। जब थोड़ा सा प्याज का कलर चेंज हो जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट और इसे डाल के हम लोग भुनेंगे। तो ये मैंने पूरे एक चम्मच दिया है और इसे अच्छे से भूनते हैं जब तक कि हमारा लहसुन का कच्चापन नहीं चला जाए। और जब ये भुना जाएगा और बिल्कुल गैस के फ्लेम को हाई रखिएगा, लो फ्लेम मत कीजिएगा, हाई फ्लेम पे जल्दी हो जाएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसमें हम लोग डालेंगे सूखे मसाले, धनिया और जीरा पाउडर और ये सब डाल के हम लोग भून लेते हैं। और ये हमारा भुना गया है और अब हम लोग इसमें पालक ऐड करेंगे। नमक बहुत कम मात्रा में डालिएगा क्योंकि नमक हम लोग उन पकौड़े में डालेंगे भी और उसमें भी, दही में भी हम लोग नमक ऐड किए थे तो नमक बहुत हिसाब से डालिएगा। और आधा पालक मैं इसमें डाल चुकी हूँ आधा किलो पालक है तो 250 ग्राम पालक पकौड़े के लिए रख लीजिएगा और 250 ग्राम पालक आप कढ़ी के लिए रखिएगा। तो ये 250 ग्राम पालक है और पालक को हम लोग बहुत अच्छे से भुनेंगे। ये देखिए हमारा पालक बहुत अच्छे से भुना गया है। तो अब हम लोग जो दही का घोल बना के तैयार रखे थे, दही और बेसन का, अब उसे ऐड करेंगे। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं एक कप, ताकि इसका टेम्परेचर थोड़ा सा लो हो जाए, ताकि हमारा दही फटे नहीं। और अब हम लोग दही और बेसन का घोल दे, डाल देंगे और इसी में फिर हम लोग पानी भी मिला के डालेंगे। तो टोटल मैंने इसमें तीन कप पानी का ऐड किया है। पहले एक कप दिया था और इसमें अब मैं दो कप पानी ऐड करूँगी। और इसे हम लोग अब अच्छे से मिला लेंगे। और एक उबाल आ जाएगा ये। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो हम लोग अब इसे साइड करते हैं और पकौड़े की तैयारी करते हैं। तब तक ये उबाल उबलेगा थोड़ा देर, पाँच मिनट से सात मिनट तक इसको उबालिए। तो मैंने इसे दूसरे गैस पे रख दिया है और अब इसमें मैं थोड़ा सा तेल ऐड कर रही हूँ। और जब तेल गर्म हो जाएगा तो मैं सब पकौड़े बना लूँगी पालक के। ये नॉर्मल कढ़ी पकौड़े से भी बहुत टेस्टी रेसिपी है, आप ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो मैं इसे पालक के पकौड़े बना लेती हूँ। आप चाहें तो इस पकौड़े में हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, मैं इसमें हरी मिर्च नहीं ऐड की हूँ। और आराम से इसे हम लोग अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चारों तरफ पहले ही तेल हम लोग ऊपर से भी डाल देते हैं घुमा घुमा के, ताकि हम लोग को कलछी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। और बिल्कुल गैस के फ्लेम को हाई रखिएगा, लो फ्लेम मत कीजिएगा। और हम लोग अब पलट देंगे और उल्टा पलटा के इसे हम लोग बहुत अच्छे से बना लेंगे। तो ये देखिए हमारे पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। तो इसी तरह करके मैं सारे पकौड़े इसमें बना लेती हूँ। और उधर हमारा कढ़ी भी बहुत अच्छे से उबल रहा है।
ये देखिए कितना अच्छा से हमारा पकौड़ा बन के तैयार हो गया है। तो अब एक पैन लिया है और उसमें मैं अब बघार लगाऊँगी कढ़ी में। तो एक चम्मच मैंने घी डाला है और घी जब तक मेल्ट हो जाएगा तो उसमें मैं थोड़ा सा हींग डालूँगी, आधा छोटा चम्मच आप हींग डालिएगा। हींग से बहुत अच्छा टेस्ट आता है कढ़ी का, तो ज़रूर आप एक बार कढ़ी को बघारिएगा ज़रूर, क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए हमारा घी गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसमें जीरा ऐड कर रही हूँ, आधा छोटा चम्मच। थोड़ा सा जीरा का कलर चेंज हो जाएगा तब इसमें हम लोग हींग ऐड करेंगे। और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, हाई फ्लेम मत कीजिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा तो इसका टेस्ट बहुत ख़राब होगा। मेरा किचन बहुत छोटा है, इसलिए मैं एक एक करके आपको दिखाती हूँ। कैमरा में बस एक ही चूल्हा आता है। तो ये देखिए हमारा कढ़ी बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो अब हम लोग इस कढ़ी में जब एक उबाल और आपको दिखा दे रहे हैं कि एक उबाल जब आ जाए तो हम लोग इसमें सारे पकौड़े ऐड कर देंगे। ये देखिए हमारा कढ़ी कितना अच्छा से बन के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और उसे भी मैं थोड़ा सा गर्म कर लूँगी और फिर इसमें ऐड कर देंगे। पकौड़े डालने के बाद एक बार ज़रूर चलाइएगा और उसके बाद हम लोग बघार डाल देंगे इसमें। और आप देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है देखने में, और जितना अच्छा ये देखने में लग रहा है फ्रेंड्स, उतना ही अच्छा ये आपको खाने में भी लगेगा। तो एक बार ज़रूर इस तरह से पालक कढ़ी पकौड़ा बना के एंजॉय कीजिए चावल के साथ, ये आपको बहुत पसंद आएगी। Thank you.